नमस्कार भाइयों बहनों, मैं आपका Malhotra bhai crime की कहानी के नए एपिसोड में आप सभी लोगों का स्वागत है। कहानी में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकॉन जरूर दबाएं ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं।
उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में 90 साल की बुजुर्ग महिला शैल कुमारी की गला रेतकर हत्या कर दी गई। घटना अलीगंज थाना क्षेत्र के त्रिवेणी नगर की है। जानकारी के मुताबिक बुजुर्ग महिला की जब हत्या हुई तो वह घर में अकेली थी। इस वारदात को एक या उससे ज्यादा बदमाशों ने अंजाम दिया है, इसकी जांच की जा रही है। साथ ही यह भी पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि आखिर इस महिला का कौन दुश्मन हो सकता है। साथ ही किस मकसद से महिला की हत्या की गई है, इसकी भी जांच की जा रही है। पुलिस की माने तो घर में किसी प्रकार की लूटपाट नहीं हुई है। अंदेशा लगाया जा रहा है कि प्रॉपर्टी का शायद कोई विवाद हो, तभी महिला को मौत के घाट उतार दिया गया हो, लेकिन इस बात की अभी कोई पुष्टि नहीं हुई है। हैरानी की बात यह है कि बुजुर्ग महिला के चार बेटे हैं। एक बेटा रमेश फैमिली के साथ लंदन में रहता है। दूसरा बेटा मुकेश चंद्र शर्मा, जो फॉरेंसिक विभाग से रिटायर्ड है, डिप्टी डायरेक्टर के पद पर रहा है, अपनी फैमिली के साथ लखनऊ के ही जानकीपुरम इलाके में रहता है। जबकि बाकी दोनों बेटे आलोक और महेश भी अपनी अपनी फैमिली के साथ अलग रहते हैं। परिजनों की माने तो सुबह उनकी महिला से फोन पर बात हुई, लेकिन शाम को उन्होंने मोबाइल नहीं उठाया। कई बार कॉल की गई, जिसके बाद पड़ोसियों को फोन किया गया और जब पड़ोसी घर में गए तो देखा कि शैल कुमार जमीन पर खून से लथपथ हालत में पड़ी थीं। उन्होंने तुरंत पुलिस को इसकी सूचना दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया। हत्या को लेकर उठ रहे कई सवाल बहरहाल पुलिस के लिए कई सवाल चुनौती बने हुए हैं। मसलन नब्बे साल की महिला का आखिर कौन दुश्मन हो सकता है जिसने इतनी बेरहमी से उसे मौत के घाट उतार डाला। इसके अलावा जिस तरह से बिना किसी लूटपाट के इस हत्या की वारदात को अंजाम दिया गया और पड़ोसियों को भनक भी नहीं लगी, ये भी एक अपने आप में सवाल है, क्योंकि कातिल शायद जानता था कि महिला घर में अकेली रहती है और उसने बेरहमी से महिला की हत्या कर दी। हत्यारों की गिरफ्तारी के बाद ही इन तमाम सवालों पर से पर्दा उठेगा, क्योंकि न घर में लूटपाट हुई और न ही किसी तरह की तोड़फोड़। लेकिन बुजुर्ग महिला की हत्या ने एक बार फिर राजधानी में सीनियर सिटीजन की सुरक्षा को लेकर सवाल खड़े कर दिए हैं। वह घर पर अकेली रहती थीं। घटनास्थल से लूट के कोई सबूत पुलिस को नहीं मिले। पुलिस का मानना है कि वारदात करने वाले का इरादा स्नेहलता को मारना था।
अब तक की तफ्तीश में जो कुछ सामने आया है, उससे पुलिस का मानना है कि वारदात में कोई करीबी शामिल है। मुकेश चंद्र शर्मा स्नेहलता के तीसरे नंबर के बेटे हैं। वह जानकीपुरम में रहते हैं। वहीं उनकी देखरेख करने आते जाते रहते थे। नवरात्र के पहले दिन रविवार को भी मुकेश सुबह करीब 11 बजे मां को फल आदि देने गए थे। करीब एक घंटे तक वहां रुकने के बाद वह वापस चले गए थे। रात करीब पौने आठ बजे स्नेहलता की लुधियाना निवासी पोती ने उनके पड़ोसी देवेंद्र को फोन किया। उसने बताया कि वह काफी वक्त से दादी को कॉल कर रही हैं, लेकिन रिसीव नहीं हो रही है। इस पर देवेंद्र अपनी छत से कूदकर स्नेहलता के मकान की छत पर गए। जाल से जब नीचे झांक कर देखा तो स्नेहलता आंगन में खून से लथपथ पड़ी दिखीं। पड़ोसियों की सूचना पर उनके बेटे व अन्य परिजन पहुंचे। इसके बाद पुलिस को जानकारी दी गई। पुलिस आसपास लगे सीसीटीवी कैमरों के फुटेज खंगाल रही है। घर का सारा सामान व्यवस्थित मिला। जब पुलिस व परिजन पहुंचे तो घर का दरवाजा खुला था। फोरेंसिक टीम ने भी जांच पड़ताल की। डीसीपी नॉर्थ एसएम कासिम ने बताया कि अब तक की जांच में एक बात तो साफ है कि लूट नहीं हुई है। पूरा सामान व्यवस्थित रखा है। बेटे मुकेश ने भी बताया है कि कुछ भी गायब नहीं है। मतलब वारदात करने वाले का मकसद सिर्फ स्नेहलता को मारना था। बिना तस्दीक नहीं खोलती थीं। दरवाज़ा मकान के मुख्य गेट पर एक तरह से दो दरवाजे लगे हैं। पहला सामान्य, दूसरा लोहे का जाली वाला दरवाज़ा लगा है। सुरक्षा के नज़रिए से ये दरवाजे लगाए गए हैं। मुकेश ने बताया कि उनकी माँ कभी भी किसी के आवाज़ लगाने पर दरवाज़ा नहीं खोलती थीं। पहले उनको कॉल करना पड़ता था, तब वह बाहर आती थीं। तस्दीक कर लेती थीं कि आने वाला रिश्तेदार या परिचित है, तभी दरवाज़ा खोलती थीं। पर दरवाज़ा जबरन खुलवाए जाने के साक्ष्य नहीं मिले हैं, इसलिए भी बेहद करीबी पर शक है। क्यों मारा? इस सवाल का जवाब तलाश रही पुलिस। पुलिस सूत्रों के मुताबिक कुछ ऐसे सबूत सामने आए हैं, उसे अंदेशा है कि बुजुर्ग के पोते मानस ने वारदात को अंजाम दिया है, लेकिन पूछताछ में वह बातों को घुमाता रहा। यहाँ तक कि उसका व्यवहार ऐसा था जैसे वह साइको टाइप हो। डीसीपी ने बताया कि गहनता से तफ्तीश की जा रही है। पुलिस पता कर रही है कि हत्या की वजह क्या है। इसका जवाब मिलने के बाद पुलिस वारदात का खुलासा करेगी। आशंका है कि अचानक हुए विवाद की वजह से घटना की या फिर संपत्ति आदि का कोई विवाद है। इन पहलुओं पर जांच जारी है। गर्दन दो जगह से रेती स्नेहलता की गर्दन दो जगह से रेती गई थी, बाएं दाईं तरफ। मौके से चाकू आदि कोई भी आला कत्ल बरामद नहीं हुआ। आशंका है कि वारदात को अंजाम देने के बाद आरोपी ही आला कत्ल लेकर फरार हो गया। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में 90 साल की बुजुर्ग महिला शैल कुमारी की गला रेतकर हत्या कर दी गई। घटना अलीगंज थाना क्षेत्र के त्रिवेणी नगर की है।
जानकारी के मुताबिक बुजुर्ग महिला की जब हत्या हुई तो वह घर में अकेली थी। इस वारदात को एक या उससे ज्यादा बदमाशों ने अंजाम दिया है, इसकी जांच की जा रही है। साथ ही यह भी पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि आखिर इस महिला का कौन दुश्मन हो सकता है। साथ ही किस मकसद से महिला की हत्या की गई है, इसकी भी जांच की जा रही है। पुलिस की माने तो घर में किसी प्रकार की लूटपाट नहीं हुई है। अंदेशा लगाया जा रहा है कि प्रॉपर्टी का शायद कोई विवाद हो, तभी महिला को मौत के घाट उतार दिया गया हो, लेकिन इस बात की अभी कोई पुष्टि नहीं हुई है। हैरानी की बात यह है कि बुजुर्ग महिला के चार बेटे हैं। एक बेटा रमेश फैमिली के साथ लंदन में रहता है। दूसरा बेटा मुकेश चंद्र शर्मा, जो फॉरेंसिक विभाग से रिटायर्ड है, डिप्टी डायरेक्टर के पद पर रहा है, अपनी फैमिली के साथ लखनऊ के ही जानकीपुरम इलाके में रहता है। जबकि बाकी दोनों बेटे आलोक और महेश भी अपनी अपनी फैमिली के साथ अलग रहते हैं। परिजनों की माने तो सुबह उनकी महिला से फोन पर बात हुई, लेकिन शाम को उन्होंने मोबाइल नहीं उठाया। कई बार कॉल की गई, जिसके बाद पड़ोसियों को फ़ोन किया गया और जब पड़ोसी वहां गए तो देखा कि शैल कुमारी जमीन पर खून से लथपथ हालत में पड़ी थी। उन्होंने तुरंत पुलिस को इसकी सूचना दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया। हत्या को लेकर पुलिस ने कई सवाल खड़े किए। पुलिस के लिए कई सवाल खड़े कर दिए हैं। नब्बे साल की महिला का आखिर कौन दुश्मन हो सकता है, जिसने इतनी बेरहमी से उसे मौत के घाट उतार दिया। इसके अलावा जिस तरह से महिला का शव निकाला गया, इस हत्या की वारदात को अंजाम देने वाला पड़ोसियों की माने तो एक बेटे का नाम आलोक है, आलोक और उसे बेरहमी से मारा गया। हत्यारों की हत्या के बाद तमाम सभी पड़ोसी को मार दिया गया। लोगों की माने तो वहीं किसी एक बार फिर राजधानी में सीरियस सुरक्षा को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं। वह खबर खतरा से लेकर पुलिस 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 का मानना है।